नमस्ते, हमारा नाम डॉक्टर लासिसाई सिंधु है। हम ईएनटी सर्जन हैं और न्यूरो ऑटोलॉजिस्ट माने वर्टिगो और बैलेंस डिसऑर्डर के स्पेशलिस्ट हैं। हम अभी देखते हैं कि बहुत सारे लेडीज़ में pregnancy के दौरान या तुरंत pregnancy के बाद चक्कर का महसूस होता है और ये जो चक्कर है थोड़े लोगों को माइल्डली आते जाते रहता है, थोड़ा ऐसा डिजीनेस जैसा महसूस होता है, बट बहुत ज़्यादा लोगों में बहुत ही ज़्यादा घुमाता है और थोड़े लोगों में चक्कर के साथ उल्टियाँ भी होती है और थोड़े लोग ऐसा भी हो, होते हैं जिनमें चक्कर के साथ बहुत ही ज़्यादा सिर में भी दर्द होता है। तो हमें पहले ये समझना चाहिए कि pregnancy के दौरान ये जो आपको चक्कर आ रहा है, मोस्ट कॉमन रीज़न बीपीपीवी करके एक रहता है। बीपीपीवी माने benign positional paroxysmal vertigo. Problem ये है कि आ, अगर आपको During Pregnancy में ये प्रॉब्लम आता है, ज़्यादा टैबलेट भी हम इस्तेमाल नहीं कर सकता है कर सकते हैं, जिसकी वजह से लोग बहुत ही ज़्यादा सफ़र करते रहते हैं। बट इसका एक सिंपल सा सॉल्यूशन है। थोड़े खाली एक्सरसाइज करने पे आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकल सकता है, लेकिन आपका प्रॉब्लम एग्जैक्टली क्या है, डेफिनेटली आपको एक चक्कर के स्पेशलिस्ट के पास जाना है, that is neuro otologist. वो लोग आपको 40 मिनट का एग्जामिनेशन करेंगे, फिजिकल टेस्ट ही रहेंगे, उसमें समझ में आ जाएगा आपका प्रॉब्लम क्या है। इसके साथ साथ लेटेस्ट हमारे पास बहुत सारे टेक्नोलॉजी है, जैसे V N G, V HIT. V N G जो है एक मशीन की तरह है, आई को गॉगल्स जैसा पहनाते हैं और उसके हिसाब से वो पूरा नस का ट्रैक करके हमें इसमें ये पता चल जाता है कि आपका प्रॉब्लम या कान में है, मतलब कान के पिछले वाला जो बैलेंस सिस्टम में है उसमें है या ब्रेन में है। ये सारी चीज़ें भी हमें सिंपल टेस्ट से समझ में आ जाएगा और बिना टैबलेट का भी आपका ट्रीटमेंट हो सकता है जब आप प्रेग्नेंट हो, तो ज़्यादा टेंशन मत लीजिए। और ओवर द काउंटर मेडिकेशन चक्कर के लिए pregnancy के दौरान नहीं लेना चाहिए। और अगर आप फिर भी कोई टैबलेट ले रहे हो, ज़रूर आपका गायनाकोलॉजिस्ट से कंसल्ट करके ही लीजिए। और ये डिलीवरी के बाद भी ये जो चक्कर है वो काफ़ी ज़्यादा लेडीज़ में हम देखते हैं, क्योंकि क्या होता है most of the time delivery के बाद पोस्टपार्टम डिप्रेशन होता है। मतलब डिलीवरी के बाद एसिड सारे लेडीज़ के इमोशंस जो है बहुत ही ज़्यादा नाजुक हो जाते हैं, उनको जल्दी रोना आ जाता है, उनको खुद पे बहुत सारे डाउट्स आते हैं और वो बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाते हैं या बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस में आ जाते हैं। बहुत लोगों को ये डाउट आता है हम क्या संभल पाएंगे ये बच्चों को। थोड़े लोगों को आत्मविश्वास जो है एकदम लो हो जाता है और बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा पर्सनल प्रॉब्लम्स की वजह से काफ़ी डिप्रेस्ड हो जाते हैं। इस दौरान आपको आपके फीलिंग फीलिंग्स का बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखना है। आपको समझना है कि आपका इमोशनल स्टेटस कैसा है और इस पर भी आपको काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। फिज़िकली और इमोशनली दो तरह से हील होना है, स्पेशली पोस्ट डिलीवरी। तो इस प्रोसेस में अगर आप चक्कर के डॉक्टर के पास जाओगे, आप अच्छा सा आपका एवेल्यूएशन करवा लोगे, सिंपल सा ही ट्रीटमेंट रहता है आपका, एक्सरसाइजेस या अगर ज़रूरत पड़े तो कोई दवाई भी वो लोग प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। अ, लेकिन पहले आपको खुद का मदद करना चाहिए। Thank you.